हलो दोस्तों आज हम सीखेंगे यूवी ग्राफ बनाना तो इसके लिए हमको चाहिए वेवलेंद कौन-कौन-सी पर हमने हमारा आप्टिकल देंसेटी निकाला है तो इसके लिए मैं यूज करूंगा और टो फिल ऑप्शन पहले मैं टाइप करता हूं 200 दें 250 दोनों को सेलेक्ट किया फिर ऑटो फिल ऑप्शन से उसको जो एक छोटा सा नीची डॉट आता है उसको पकड़के जहां तक मुझे वैल्यूस चाहिए उसको मैं खिच लेता हूं फिर मुझे चाहिए यहां पर ओडी वैल्यूस जो मैंने पहले से कॉपी किई हुई थी आप चाहिए तो इसमें टाइप भी कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट में जाएंगे इंसर्ट में जाके स्क्राइटर और इसमें यह वाला ऑप्शन चूज करेंगे अब इस ग्राप को मैं थोड़ा सा अरेंज कर लेता हूं बढ़ा कर लेता हूं यह मुझे नहीं चाहिए तो म axis horizontal axis horizontal axis is wavelength upset करेंगे इसका vertical axis जो हो का OD अब हम जाहेंगे गाइडलाइन पे अंदर horizontal guidelines गाइड लाइन्स जो भी गाइड लैंस हम को चूज करनी होती है जो हम को ग्राप में दिखाने है उसको हम चूज कर सकते हैं यहां आप देखें कि यह माइनस 5 में बतारा है जबकि हमने कोई भी वैल्यू माइनस पर नहीं दिये तो हम इसकी सेटिंग में जाएंगे more options जो कि यहां पर मिलता है इसके अंदर हम fix करेंगे minimum values को जो कि 0 है 200 इसको हम सेट करेंगे 1100 क्योंकि हमारी ये wavelength की range है इसके अंदर हम major unit और minor unit भी change कर सकते हैं कि हमें कितने पर इसमें guideline चाहिए तो मैं इसको set कर देता हूं 50 पर तो यह इस टाइप कर कुछ दिखाई देगा है जाट टाइटल्स इंसर्ट तो यह हमारा चार्ट लाइच चलते है यार कि युलेंट फर्सेस पुटी चलत थोड़ा सा बड़ा करते है अब यहां पर ही आपको माइनस 5 वैली देख लिए इसमें क्या करूंगा वर्टिकल एक्सेस की अप्शन्स फिक्स वैली को जीरो कर दूंगा बाकी चीज़ों को मैं कोई चीज नहीं कर रहा हूं अगर आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं अब हम कुछ इसमें और करते हैं ताकि थोड़ा प्रफेशनल लगे तो यहां पर यह डॉट्स दिखाई दे रहे हैं इसका सब्सक्राइन टाइप है कि मुझे इसके एक्सिस की ग्रेड लाइन थोड़ी अच्छी नहीं लग रही है तो मैं इसको चेंज कर देता हूं कि अब मुझे इस डाट स्कोहटाना है यहां पर आपको डॉट्स पर सेलेक्ट करना है फिर फॉर्मेट सेलेक्शन मार्कर ऑप्शन यहां पर आप सकते हैं या कोई और दूसरा ऑप्शन आप चाहें तो यूज कर सकते हैं जिसे मैं भी लेता हूं स्टार साइं और यहां द अब आप देखेंगे कि यह graph एक थोड़ा professional टाइप का लग रहा है तो जैसे आपको आपके प्रोजेक्स के लिए चाहिए या आपके representation के लिए आप उसे change कर सकते हैं एक बार graph बनाने के बाद आप इसके अंदर वैल्यूस को change करेंगे तो graph automatically change होता होता हो जाएगा जैसे 2.5.7.88 देखिए graph automatically आपका change होता होता हो जा रहा है थैंक यू डोंट फर्गेट टो सब्सक्राइब